Hello everyone, welcome to maths classes by KV teacher. बच्चों, आज इस वीडियो में हम नाइन्थ Class-9 Maths की एक्सरसाइज 4.4 स्टार्ट करने वाले हैं और जो टॉपिक आपका इस एक्सरसाइज में कवर हुआ है that is equation of lines parallel to X axis and Y axis. आप जानते हैं टू वेरिएबल में जो ग्राफ आपका बनता है उसमें एक स्ट्रेट लाइन बनती है हमेशा ऐसे जैसे ये बनी हुई है, लाइक दिस दिस। आपने जितने भी इक्वेशन सॉल्व किए कोई भी ऐसी लाइन नहीं बनी जो कि एक्स एक्सिस के पैरेलल हो या फिर ऐसे बिल्कुल सीधी वाई एक्सिस के पैरेलल हो। तो ऐसा कब होता है, किन केसेस में, ये पहले आपको बता देते हैं ब्रीफली, उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज पर चलेंगे। दो ही क्वेश्चन एक्सरसाइज में जो कि बहुत ईजी भी है। ओके, ग्राफ में हमारी line parallel to X axis या वाई एक्सिस तब बनती है जब इक्वेशन में सिर्फ एक ही वेरिएबल हो। फॉर एग्जाम्पल आपको कहा गया x इक्वल्स टू थ्री, इसका ग्राफ ड्रॉ करिए। अगर हम बात करें सिंगल वेरिएबल में आपको बनाना है तो आप एक सिंपल एक लाइन ड्रॉ करेंगे, जैसे नंबर लाइन आप करते थे बिल्कुल वैसे ही। यहाँ पर ज़ीरो है, वन, वन वन सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर two, three, four, minus one, minus two, X three का है, ये रहा एक्स इक्वल्स टू थ्री। एक पॉइंट आप सिर्फ प्लॉट कर देंगे, ये एक्स थ्री है। लेकिन अगर आपको कहा जाए एक्स इक्वल्स टू थ्री का ग्राफ बनाइए इन टू वेरिएबल्स, यानी कि आपको, आपको पूरा कार्टेशियन प्लेन बनाना है। ये आपका एक्स कोऑर्डिनेट होगा, ये आपका वाई कोऑर्डिनेट होगा, और जब इसमें ग्राफ ड्रॉ होता है तो एक लाइन बनती है, आप सिर्फ पॉइंट नहीं बना सकते जैसे आपने यहाँ पर बनाया है। अब लाइन कैसे ड्रॉ करें, पहले वन टू थ्री फोर लिख लेते हैं, one two one one centimetre की डिस्टेंस पर थ्री फोर फाइव सिक्स, ये एक्स है, minus one minus two, X dash है, this is one two three, Y minus one minus two, Y dash, this is origin. Okay, x equals to three कहाँ पर है, ये रहा। यहाँ पर आपका जो ग्राफ बनेगा एक्स इक्वल्स टू थ्री का, ये पैरेलल टू वाई एक्सिस बनेगा ऐसे। कहने का मतलब ये है एक्स थ्री है, वाई ज़ीरो है तो भी एक्स थ्री है, वाई वन है क्योंकि वाई हमें दिया ही नहीं हुआ है तो भी एक्स ज़ीरो है, टू है तो भी थ्री है, एक्स थ्री है, वाई अगर थ्री है, माइनस है तो भी थ्री है। तो यानी कि जो पॉइंट्स हैं आपके, हालांकि हम इसमें पॉइंट दिखाते नहीं हैं, ये सिर्फ मैं समझाने के लिए बता रही हूँ। एक्स आपका कांस्टेंट है, थ्री ही रहेगा और एक्स थ्री इस पूरी लाइन पर है। अगर मैं यहाँ पर ये एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देती हूँ इस तरीके से, इस पूरी लाइन पर एक्स थ्री है, थ्री से पास होना चाहिए। वाई कुछ भी है, वाई ज़ीरो है तो भी थ्री, वन पर भी थ्री, टू पर थ्री एंड इस तरीके से। तो कहने का मतलब है जब भी एक्स इक्वल्स टू समथिंग दिया हो उस पॉइंट पर पैरेलल टू वाई एक्सिस एक लाइन ड्रॉ होती है और ये हमारी एक्स इक्वल्स टू थ्री का Solution है। ओके, सिमिलरली अगर वाई का आए आपको दिया हुआ है y equals to five, इसका ग्राफ ड्रॉ करना है टू वेरिएबल्स में। अगर सिंगल वेरिएबल में बात करें तो आप क्या करेंगे, सिर्फ एक y axis draw कर देंगे, यहाँ पर लिखेंगे zero minus one minus two minus three one two three four and five and six, x y equals to five, ये आपका हो जाएगा y is equals to five. Point होता है, जब सिंगल वेरिएबल में हम सिंगल लाइन ड्रॉ करते हैं तो हमेशा एक पॉइंट होता है, लेकिन जब आप टू वेरिएबल्स में लाइन ड्रॉ करेंगे तो दो एक्सिस होंगे, वहाँ पर आपको लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी। लाइन कैसे बनेगी आपकी, एक्स की वैल्यूज हैं one two three four, Y है आपका one two three four five six, y equals to five से लाइन आपकी पास होगी minus one minus two, x x dash y y dash, और पैरेलल टू एक्स एक्सिस बनेगी फाइव से, मतलब यहाँ से, और ऐसी आपकी लाइन होगी स्ट्रेट लाइन बिल्कुल, जो कि y इक्वल्स टू फाइव से पास हो। ये है आपका ग्राफ y equals to five का। ओके, सिंगल वेरिएबल में पॉइंट होता है, टू वेरिएबल में लाइन होती है। अगर y equals to five six seven कुछ भी है, y equals to three की लाइन कैसे होगी, ये y equals to three की लाइन है। X equals to to की लाइन कैसे होगी, ये x equals to to की लाइन है। तो जब इक्वेशन में सिंगल वेरिएबल हो लेकिन ग्राफ आपको कहीं डबल वेरिएबल में ड्रॉ करिए तो पैरेलल टू एक्स या फिर वाई एक्सिस आपकी लाइन बनती है। क्लियर? चलिए क्वेश्चन पर चलते हैं। एक्सरसाइज 4.4 का सबसे पहला क्वेश्चन है, give the geometrical representation of y equals to three as an equation in one variable and in two variable. One variable और टू वेरिएबल में y equals to three को रिप्रेजेंट करना है आपको। वन वेरिएबल में तो आप जानते हैं एक सिंगल लाइन आप ड्रॉ करेंगे, सिर्फ y axis draw करेंगे और उसमें सिर्फ एक पॉइंट प्लॉट करेंगे। Y is equals to three, first case है आपका, ये आपकी इक्वेशन है, y is equals to three equation. Okay, and first case है हमारा in one variable. One variable सिर्फ y axis draw करिए, ये आप एक लाइन ऐसे बना दीजिए, यहाँ पर है आपका zero one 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 centimetre की डिस्टेंस पर टू थ्री फोर, ये y है, माइनस वन माइनस टू, ये y dash है, y equals to three यहाँ पर है आपका पॉइंट, ऐसे कर दीजिए, ये है y equals to three, simple. अब सेकेंड केस में वो कह रहा है in two variables, in two variables में आप प्रॉपर कार्टेशियन प्लेन यहाँ पर ड्रॉ करेंगे लाइक this.
Y equals to five, x में आपका ये वन हो जाएगा, two three minus one minus two minus three, x x dash, ये है आपका y, y डैश, y में one two three four, minus y की साइड में आपका minus one minus two. Okay, y equals to three line बननी है जो y थ्री से पास होगी और पैरेलल टू एक्स एक्सिस, यानी कि ऐसी एक लाइन बनेगी। तो यहाँ पर आप स्केल से एक ऐसी लाइन ड्रॉ कर दीजिए सिंपल, और यहाँ पर लिख थ्री से पास होनी चाहिए एग्जैक्ट आपके पॉइंट से, और यहाँ पर आप लिख देंगे कि ये y थोड़ा सा ऊपर, और यहाँ पर लिख देंगे y इक्वल्स टू थ्री, ये है डबल वेरिएबल में। Okay, second question, give the geometrical representation of 2x plus 9 equals to 0 as an equation in one variable, two variable. 2x plus 9 equals to 0 single variable, double variable में शो करना है। 2x plus 9 is equals to 0. पहले इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लीजिए क्योंकि सिंगल वेरिएबल है, इजीली इसका Solution आप फाइंड कर सकते हैं। 2x plus 9 this is 9 को राइट हैंड साइड में लेकर जाएंगे तो वो माइनस नाइन हो जाएगा, x will be equals to minus nine by two. Nine को डिवाइड करिए टू से, टू फोर ज़ार एट, माइनस किया वन बचा, decimal ten, two five ज़ार टेन, यानी कि फोर पॉइंट फाइव। तो एक्स है आपका माइनस के फोर पॉइंट फाइव। फर्स्ट केस में in single variable, in one variable, one variable में आप सिर्फ एक्स कोऑर्डिनेट जो है वो ड्रॉ करेंगे और एक पॉइंट से इसको शो करेंगे 4.5 को। लाइन नहीं होती, वन वेरिएबल में सिर्फ पॉइंट होता है। तो ये हमारी स्ट्रेट लाइन है, ये एक्स है और ये एक्स डैश है, यहाँ पर सेंटर में ज़ीरो है। नेगेटिव साइड थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे बिकॉज नेगेटिव ही आपका Solution है। Minus three, minus four, minus five, this is one two three four. Minus four point five, four और फाइव के बिल्कुल सेंटर में होगा। यहाँ पर एक पॉइंट लगाएंगे और एरो डालकर कर देंगे, ये है x equals to minus four point five का point. Okay, in two variable, second part में टू वेरिएबल्स में बनाना है आपको, तो दो लाइन्स आप ड्रॉ करेंगे ऐसे। एक्स नेगेटिव साइड ज़्यादा रखना है तो यहाँ पर ये इस टाइप से लाइन बनाएंगे। ये है आपका x, this is x dash, y, y dash. X positive side में नंबर लेने की ज़रूरत नहीं है, वन टू, एक दो नंबर ले लीजिए। ओरिजिन नेगेटिव हमारा मेन है क्योंकि minus four point five value है, minus three, minus four, minus five, minus six, one two three four, minus one, इतना ही काफ़ी है। X minus four point five कहाँ है, फोर और फाइव के बीच में, और यहाँ इससे पास होती हुई एक स्ट्रेट लाइन आपका Solution है। तो यहाँ से एक सीधी लाइन पास करा दीजिए, स्ट्रेट बिल्कुल।
ओके, ये Solution है आपका, नीचे लिख दीजिए x equals to four point five का। दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, इसी के साथ आपकी एक्सरसाइज और आपका चैप्टर दोनों ही फिनिश होते हैं। होपफुली अच्छे से सभी कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। Thank you so much for watching.